आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुती सरल और सक्तिसाली टोटका जिसका परियोकर आप अपने सत्रू से मुक्ति प्राप्ट कर सकते हैं या उसे पागल बिमार बरबाद कर सकते हैं टोटका बहुती सरल है टोटके में जो मंतर दिया गया है वह पूर्ण तयाशिद किया गया है अथा आपको मंतर शिद करने की कोई आप सकता नहीं है आपको तो शिरिफ हमने जेसे जेसे बताया है आपको वेसे वेसे ही करना है और निशत रूप से आपको टोटके का फल परा प्राप्त करने के लिए आपको वीडियो को अंतक देखना होगा तभी आप बिना कोई गलती किये हुए टोटके को कर पाएंगे और टोटके कफल आपको प्राप्त होगा त्योंकि हम वीडियो के अंतक कुछ ऐसी महत्व पुन जानकारी देते हैं जिनके अभाव में यह करना कैसे हैं सबसे पहले आपको एक हरी मिर्च लेनी है हरी मिर्च के उपर आपको काले पेनिया मारकर से या रंग से अपने दुस्मन का पूरा नाम लिखना है उसके बाद में आपको एक जंग लगी हुई कील लेनी है वह कील आपको उस हरी मिर्च के अंदर पीछों उसके बाद में उस हर्मिर्ज को अपने दाया हाथ की मुठी में रख ले और एक में मंतर बताऊंगा जो कि पूर्ण त्याशित किया हुआ है और बहुत तिलस्मी चमतकारी मंतर है जो कि इस परकार है ओम कली कली अमुक जिंदगी तुम युना साय कुरू कुरू ततकाल कुर किरी कि इस मंतर का है आप 108 बार स्व वार करना है मन्तर में जहां अमुक लिखा गया है वहां पर आपको अपने दुसमन का नामुक की मिंदगी कैम इसे बिकाए bissका लिखे लिखना है चबेौ लिखना है फूंक मारने के बाद उस हर मिर्च को आपको अपने दुस्मन के घर के अंदर फैंक देना है और आते समय पिछे मुड़कर नहीं देखना है घर आके सनान इत्यादी कर पोजन कर सो जाना है घर से भार वापस नहीं निकलना है गर घर से भार वापस निकलेंगे तो उस तोटके का सर आप पे होने का खत्रा रहेगा तो घर से भार ना निकले घर के अंदर ही रहे एक रात्री के लिए वैसे तो तोटके की सारी बते हमने आपको बताई है उसके बावजुद आप टोटका करते है और आपको टोटके का फल पर आप नहीं होता है तो आप गुरू जी से संपरकर अपनी समस्या का समधान करवा सकते है टोटका करने के बाद जो इस गंटे के अंदर अंदर आपको टोटके का फल पर आप हो जाएगा और यह टोटका आपको सनिवार और मंगलवार के रातरी को 11 बच के 15 मिंट पर सुरू करना है और उसके बाद चाहे कितने ही क्यों ना बजे उसी रातरी को ही अपने दुस्वन के घर के अंदर हरी मिर्च को फेंग के आना है अगर आपके इसके लावा और भी कोई समस्या है ज इसके लाज अभी तक कहीं नहीं हुआ है तो एक बार आप गुरू जी से बात करें अपनी समस्या के बारे में विचार में मर्स करें निसीत रूप से गुरू जी आपके समस्या का समधाना वर्शे करेंगे